हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 77 और कार्यपत्रक 78 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 77 में हम धारिता की समझ विकसित कर पाना सीखेंगे। बच्चों, धारिता का मतलब होता है, धारिता का मतलब होता है बच्चों आयतन का मापन। किसका मापन बच्चों? आयतन का मापन। किसका मापन? आयतन का मापन। मतलब क्या हुआ बच्चों कि जैसे कोई बर्तन है, उस बर्तन के अंदर कितनी द्रव की मात्रा समा सकती है, उस बर्तन के अंदर कोई भी चीज कितनी समा सकती है, उसको मापने का जो तरीका है बच्चों उसे हम कहते हैं धारिता। यानी कि जैसे कोई बर्तन है, गिलास, क्या है? गिलास। बच्चों मैंने गिलास के अंदर क्या भरा? पानी। क्या भर दिया? पानी। अब पानी को जो मापने का तरीका है, पानी को जो हम मापेंगे उसे बच्चों कहेंगे धारिता, कि उस बर्तन के अंदर पानी की मात्रा कितनी है। ठीक है बच्चों, तो कोई भी जो द्रव पदार्थ है, कौन सा पदार्थ? द्रव पदार्थ। ठीक है, द्रव पदार्थ का मतलब है जैसे कि आपका तेल, जैसे आपका पानी, ठीक है, जैसे कि आपका दूध, जिसमें बहने का गुण पाया जाता है। द्रव पदार्थ का मतलब क्या है? जिनमें बहने का गुण पाया जाता है, ठीक है, जिनमें बहने का गुण पाया जाता है, उन द्रव पदार्थों को मापने के लिए हम किस इकाई का मापन करते हैं? हम लीटर इकाई का उपयोग करते हैं मापन के लिए। इसका उपयोग करते हैं लीटर का। और बच्चों एक लीटर के अंदर कितनी मिलीलीटर होते हैं बच्चों? 1000 मिलीलीटर होते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। एक लीटर में बच्चों कितने मिलीलीटर होते हैं? 1000 मिलीलीटर होते हैं। देखो बच्चों पहला प्रश्न, पानी पानी, क्या लिखा हुआ है बच्चों? पानी पानी। नीचे दिए गए चार्ट में 5 लोगों के परिवार को एक दिन में कितने पानी की जरूरत है वो दर्शाया गया है। बच्चों 5 लोगों का एक परिवार है, उसको देखो खाना बनाने और पीने में कितने पानी की जरूरत पड़ती है? 30 लीटर की। कपड़े धोने में 40 लीटर की, बर्तन धोने में 20 लीटर की और नहाने में कितनी जरूरत पड़ती है? 75 लीटर की। तो बच्चों परिवार ने कुल मिलाकर कितना पानी इस्तेमाल किया ये आपको बताना है। तो बच्चों कुल के लिए हम क्या करेंगे? सबकी जोड़ कर देंगे। तो बच्चों देखो सबकी जोड़ करोगे तो सबका इकाई अंक क्या है? 0 0 0 फिर 5, तो इकाई अंक आ जाएगा 5। ठीक है, फिर बच्चों 3 और 4 7, 7 और 2 9, 9 और 7 कितना हो गया? 16, यानी बच्चों 165 लीटर। कुल कितना पानी खर्च करते हैं? 165 लीटर। इन सबकी हमने क्या कर दी बच्चों? इन सबकी जोड़ कर दी। आप चाहे तो इधर ऊपर लिख भी सकते हैं, 30 प्लस 40 प्लस 20 प्लस 75, ये सब क्या है? लीटर में। तो इन सबकी बच्चों हमने क्या कर दी? जोड़। तो इन दोनों, इन सबकी जब जोड़ की तो उत्तर कितना आया? एक सौ एक सौ पैंसठ लीटर। कितना आया बच्चों? 165 लीटर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या 2।
आपका परिवार एक दिन में विभिन्न कार्यों में कितने लीटर पानी इस्तेमाल करता है, अनुमान लगाकर चार्ट में भरिए। देखो बच्चों, जैसे मैंने मेरे परिवार का लिखा है, मेरा छोटा सा परिवार है, हम दो जने हैं और दो छोटे छोटे बच्चे हैं। तो देखो बच्चों, खाना बनाने और पीने में, खाना बनाने और पीने में कितना पानी खर्च करते हैं? लगभग 20 लीटर। दिन का कितना खर्च करते हैं? लगभग 20 लीटर हम खर्च करते हैं। फिर बच्चों कपड़े धोने में, कपड़े धोने में बच्चों हमारे कितना खर्च होता होगा? लगभग 30 लीटर। कितना बच्चों? 30 लीटर। बर्तन धोने में बच्चों, बर्तन धोने में समझ लीजिए 10 लीटर। और बच्चों फिर है नहाने में तो समझ लीजिए 50 लीटर। अब बच्चों कुल कितना पानी इस्तेमाल किया तो सबकी जोड़ कर दो, तो बच्चों कितना हो जाएगा देखो 20 प्लस 30, फिर बच्चों 10, फिर 50, इन सबकी हमने क्या कर दी बच्चों जोड़। और ये सब क्या है बच्चों लीटर में। तो बच्चों जोड़ कितनी आ जाएगी देखो 30 और 20 50, 50 और 50 100, 100 और 10 कितना हो जाएगा बच्चों 110 लीटर। कितना हो जाएगा 110 लीटर। आगे बच्चों प्रश्न संख्या तीन हल कीजिए। यहाँ पर देखो इस डिब्बे के अंदर कितना है 16 लीटर तेल है, दूसरे के अंदर कितना है 10 लीटर तेल, यानी कुल कितना हो गया, कुल हो गया बच्चों 16 प्लस 10 यानी कि 26 लीटर। कितना हो गया, कुल हो गया 26 लीटर। अब बच्चों बोल रहा है दो तेल के पीपों में से 250 मिलीलीटर की कितनी बोतलें भर सकते हैं। तो बच्चों 26 लीटर का मतलब क्या हुआ, जब इसको मिलीलीटर में बदलेंगे तो 26 गुणा हजार कितना करेंगे, 26 गुणा हजार कितना हो जाएगा 26,000 मिलीलीटर। कितना हो जाएगा 26,000 मिलीलीटर। तो बच्चों हमें 26,000 मिलीलीटर के अंदर किसका भाग देना है बच्चों, 250 का भाग देना है। किसका भाग देना है 250 का। तो बच्चों देखो जीरो से जीरो कट जाएगा। ऊपर वाली संख्या को बच्चों मैं कैसे लिख सकता हूं, बच्चों ऊपर वाली संख्या को मैं लिख सकता हूं 260 गुणा आपके कितना लिख सकता हूं 10 बट्टे में कितना लिख सकता हूं 25। ठीक है, देखो बच्चों पांच से काटेंगे पांच दूनी दस, इसको पांच से काटेंगे बच्चों पांच पंजे पच्चीस, है ना। फिर बच्चों देखो पांच से काट देंगे इसको पांच पंजे पच्चीस, पीछे बचा एक और जीरो, कितना हो गया दस, पांच दूनी दस। बच्चों बावन का गुणा दो से करेंगे कितना आ जाएगा बच्चों एक सौ चार, कितना आ जाएगा एक सौ चार बोतल को हम भर सकते हैं 250 ml की। किससे, 26 लीटर जो तेल है उससे हम 104 बोतल भर सकते हैं 250 ml की। दूसरा है बच्चों इसमें 16 लीटर, इसमें 10 लीटर और इसमें 6 लीटर। तो बच्चों देखो 10 और 6 कितना हो गया 16, 16 और 16 कितना हो गया 32, यानी कुल जोड़ कितनी होगी 16 प्लस 10 प्लस 6 यानी कि कितना हो गया 32 लीटर। कुल कितना हो गया 32 लीटर।
अब बत्तीस लीटर को हम एमएल में बदलेंगे यानी मिलीलीटर में, तो बत्तीस गुणा हजार कितना हो जाएगा बच्चों? बत्तीस हजार मिलीलीटर। कितना हो जाएगा? बत्तीस हजार मिलीलीटर। इससे बच्चों कितनी बोतल भरनी है? सौ एम एल की। तो बच्चों हम क्या करेंगे, बत्तीस हजार एम एल के अंदर किसका भाग दे देंगे? सौ एम एल का। ठीक है, किसका भाग देंगे? सौ एम एल का। तो बच्चों देखो दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे तो बचेगा कितना? तीन सौ बीस। यानी बच्चों हम सौ एम एल की कितनी बोतलें भर सकते हैं? तीन सौ बीस बोतलें भर सकते हैं। और पहले प्रश्न में कितनी बोतलें भर सकते थे? एक सौ चार बोतलें। ठीक है बच्चों, तो बस आपको इतना सा याद रखना है कि एक लीटर के अंदर एक हजार मिलीलीटर होता है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, कार्यपत्रक 78 की बात करते हैं। यहाँ पर बच्चों हम लीटर और मिलीलीटर के बीच में अंतर संबंध और जोड़ और घटाव की समझ बना पाएंगे। तो बच्चों आपको बस वही बात याद रखनी है कि एक लीटर बराबर, एक लीटर बराबर कितना होता है बच्चों? एक हजार मिलीलीटर। कितना होता है बच्चों? एक हजार मिलीलीटर। ये आपको ध्यान रखना है। देखो बच्चों पहला प्रश्न मिलान कीजिए। बच्चों देखो कितना है, तीन लीटर और सात सौ पच्चीस एम एल। बच्चों तीन लीटर का मतलब क्या हुआ? तीन गुणा हजार यानी कि तीन हजार प्लस सात सौ पच्चीस। तो बच्चों ये कितना हो गया? तीन हजार सात सौ पच्चीस एम एल। तो इसका मिलान किससे करना है? तीन हजार सात सौ पच्चीस एम एल से। दूसरा बच्चों तीस लीटर और सात सौ पच्चीस एम एल। बच्चों देखो तीस लीटर और पीछे कितना है? सात सौ पच्चीस एम एल। तो बच्चों तीस लीटर तो पूरा हो गया, प्लस सात सौ पच्चीस एम एल को हम किसमें बदलेंगे? लीटर में। तो किसका भाग देंगे? हजार का। किसका भाग देंगे? हजार का। बच्चों देखो यहाँ पर कितने जीरो है? तीन जीरो है, यानी दशमलव के बाद कितने अंक आएंगे? तीन अंक। तो बच्चों कैसे लिखेंगे? तीस दशमलव सात दो पांच। कैसे लिखेंगे बच्चों? तीस दशमलव सात दो पांच। तो इसका मिलान कर देंगे बच्चों तीस दशमलव सात दो पांच से। अगला बच्चों आठ दशमलव छह आठ पांच। बच्चों देखो आठ का मतलब है आठ लीटर, यानी मतलब क्या हुआ? आठ हजार मिलीलीटर प्लस छह सौ पचासी। तो बच्चों आठ हजार छह सौ पिचासी, यानी ऑप्शन नंबर दो आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला बच्चों अस्सी हजार छह सौ पिचासी। तो बच्चों अस्सी हजार का मतलब हो गया अस्सी लीटर दशमलव छह आठ पांच मिलीलीटर। तो इसका मिलान हो जाएगा बच्चों अस्सी दशमलव छह आठ पांच मिलीलीटर। अगला बच्चों ई एक दशमलव चार पांच जीरो लीटर यानी एक दशमलव चार सौ पचास मिलीलीटर। तो एक लीटर का मतलब कितना हो गया? एक हजार मिलीलीटर प्लस चार सौ पचास, तो कितना हो गया? चौदह सौ पचास मिलीलीटर। तो इसका मिलान करना है एक लीटर और चार सौ पचास एम एल यानी चौदह सौ पचास मिलीलीटर। अगला बच्चों चौदह हजार पांच सौ मिलीलीटर। तो बच्चों चौदह हजार का मतलब कितना हुआ? चौदह लीटर दशमलव पांच सौ एम एल, ठीक है, तो चौदह दशमलव पांच डबल जीरो लीटर। आगे बच्चों प्रश्न संख्या दो क्या करनी है? जोड़ करनी है आपको।
देखो बच्चों मिलीलीटर में पांच और पांच कितना हो गया बच्चों? जीरो, हासिल लग गई एक, तीन, तीन और छह, तीन और नौ, नौ और एक दस, हासिल लग गई जीरो, सॉरी दस का जीरो, हासिल लग गई एक, चार और एक पांच, पांच और आठ तेरह, तेरह और सात बीस, बीस का जीरो, हासिल लग गए बच्चों दो, पांच और दो सात और दो नौ, नौ और पांच कितना हो गया चौदह का चार, हासिल लग गई एक, दो, तीन और चार, यानी कितना हो गया बच्चों चौवालीस लीटर। अगला बच्चों कहां से शुरुआत करेंगे? मिलीलीटर में सबसे लास्ट वाले अंक से। पांच और पांच कितना हो गया बच्चों? पांच और पांच हो गया आपका बच्चों दस, कितना हो गया बच्चों? पांच और पांच हो गया दस, दस का जीरो, हासिल लग गए बच्चों एक, बच्चों तीन और तीन छह, छह और बच्चों छह ये कितना हो गया? छह और छह बारह, बारह का दो, हासिल लग गई बच्चों एक, एक और एक कितना हो गया बच्चों दो, ठीक है। फिर बच्चों पांच और दो सात, सात और छह कितना हो गया तेरह, तेरह का तीन, हासिल लग गई एक, तीन चार और पांच यानी बच्चों तिरपन लीटर और दो सौ बीस एम एल। अगला बच्चों देखो सब इकाई अंक जीरो का जीरो, पांच और पांच बच्चों दस, दस का जीरो, हासिल लग गई एक, बच्चों छह और छह बारह, बारह और सात बच्चों उन्नीस का नौ, हासिल लग गई एक, बच्चों पांच और पांच दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस और एक बीस, बीस का जीरो, हासिल लग गई दो, बच्चों पांच और दो सात, सात और छह कितना हो गया तेरह, यानी एक सौ तीस लीटर और नौ सौ एम एल। अगला बच्चों तीसरा घटाव कीजिए, क्या करना है? घटाव करनी है। देखो बच्चों जीरो में से पांच नहीं जाएगा, यहां से हासिल भेज देंगे तो बच्चों यहाँ पे कितना हो जाएगा? यहाँ पे अब हो जाएगा चार, यहाँ पे हो जाएगा नौ, यहाँ पे हो जाएगा दस, ठीक है बच्चों। दस में से पांच गया तो पांच, नौ में से चार गया बच्चों तो पांच, ऊपर से उतारा बच्चों चार का चार, ठीक है। इधर से बच्चों देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर बच्चों दो, यहाँ पर नौ और यहाँ पर दस, दस में से पांच गया तो पांच, नौ में से दो गया तो सात और ऊपर से दो का दो, तो बच्चों दो सौ पिचहत्तर लीटर और चार सौ पचपन एम एल। अगला बच्चों पांच में से जीरो गया तो पांच, इधर बच्चों कितना हो जाएगा बारह, बारह में से पांच गया तो बच्चों सात, इधर बच्चा आपके छह, छह में से चार गया तो बच्चों दो, ठीक है। फिर बच्चों यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह, यहाँ पर हो जाएगा पांच, पंद्रह में से सात गया तो बच्चों आठ, पांच में से दो गया तो तीन और एक में से एक गया तो जीरो। आगे बच्चों यहाँ पर देखो कोई नहीं है तो क्या होगा जीरो जीरो और जीरो, जीरो में से जीरो गया तो जीरो, यहाँ पर बच्चों कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा दस, बच्चों दस में से पांच गया तो पांच, ठीक है बच्चों यहाँ से हासिल भेजेंगे तो यहाँ पर कितना हो गया होगा बच्चों नौ। बच्चों नौ में से चार गया तो कितना हो जाएगा पांच, ठीक है। फिर बच्चों यहाँ से हमने हासिल भेजी थी तो यहाँ पर कितना हो जाएगा चार, ठीक है बच्चों। अब यहाँ से एक हासिल भेजेंगे, यहाँ पे हो जाएगा एक, यहाँ पर कितना हो जाएगा चौदह, चौदह में से बच्चों पांच गया तो कितना हो जाएगा नौ। फिर बच्चों यहाँ से हासिल भेजेंगे, यहाँ पे छह, यहाँ पे ग्यारह, ग्यारह में से दो गया तो नौ, और बच्चों छह में से एक गया तो पांच, पांच सौ निन्यानवे लीटर और पांच सौ पचास एम एल। आगे बच्चों प्रश्न संख्या चार, दुकानदार ने पहले बर्तन में पंद्रह लीटर, दूसरे बर्तन में पचास बीस लीटर और पचास मिलीलीटर, तीसरे बर्तन में पैंतीस लीटर और दो सौ पचास मिलीलीटर दूध भरा हुआ है। तीनों बर्तन का दूध एक खाली कैन में भर देता है, कैन में कुल कितना दूध है? तो बच्चों कुल दूध, ठीक है, सबकी क्या करनी है, जोड़ करनी है। देखो बच्चों पंद्रह लीटर प्लस बीस लीटर तो बीस दशमलव, देखो पचास मिलीलीटर है बच्चों, पचास में हजार का भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, पीछे तीन जीरो है नीचे, तो दशमलव के बाद कितने अंक होंगे तीन, तो जीरो दशमलव जीरो पांच जीरो, तो बीस दशमलव जीरो पांच जीरो लीटर प्लस कितना हो जाएगा पैंतीस दशमलव दो पांच जीरो लीटर। इन तीनों की क्या करनी है बच्चों, जोड़ करनी है। बच्चों जब इन तीनों की जोड़ करेंगे तो यह आ जाएगा बच्चों सत्तर लीटर और आपका तीन सौ एम एल मिलीलीटर, सत्तर दशमलव और तीन सौ मिलीलीटर। अगर आपको जोड़ करके बतानी है तो भी मैं बता सकता हूं। देखो बच्चों इधर जोड़ करके भी आपको बता देता हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। सबसे पहले कितना था पंद्रह लीटर, बच्चों यहाँ पर लिख लेते हैं लीटर और यहाँ पे लिख लेते हैं मिलीलीटर। बच्चों पंद्रह लीटर, यहाँ पर जीरो जीरो जीरो, फिर बच्चों बीस लीटर और पचास एम एल तो जीरो पांच जीरो, फिर बच्चों पैंतीस लीटर और कितना है पांच सौ एम एल, सॉरी दो सौ पचास एम एल। इन तीनों की करनी है जोड़। तो बच्चों देखो जीरो का जीरो, पांच और पांच दस का जीरो, हासिल एक, दो और एक कितना हो जाएगा बच्चों तीन, पांच और पांच दस, हासिल एक, तीन और दो पांच, पांच और दो कितने हो गए बच्चों सात, कितना हो गया सत्तर लीटर और तीन सौ एम एल। आगे बच्चों अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पांच, एक ग्वाले के पास बीस लीटर दूध है, उसने पंद्रह लीटर और पांच सौ मिलीलीटर दूध बेच दिया, ग्वाले के पास अब कितना दूध शेष रहा? तो बच्चों शेष दूध, तो क्या करना है, कुल में से जो बेचा है उसको घटा दो। बच्चों कुल कितना था बीस लीटर, इसमें से कितना घटाना है पंद्रह दशमलव पांच सौ लीटर।
ठीक है, पंद्रह दशमलव पांच डबल जीरो लीटर। तो बच्चों पंद्रह बीस में से जब पंद्रह पॉइंट पांच लीटर आप घटाओगे तो बच्चों कितना आ जाएगा? बच्चों आ जाएगा आपका चार लीटर और पांच सौ एम एल। कितना आ जाएगा? चार लीटर और पांच सौ मिलीलीटर। देखो बच्चों बीस दशमलव जीरो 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 इसमें से घटाना है पंद्रह दशमलव पांच डबल जीरो, ठीक है। तो बच्चों देखो जीरो में से जीरो गया जीरो, यहाँ पर दस में से पांच जाएगा तो पांच, यहाँ पर बच्चा बच्चों नौ, नौ में से पांच गया तो चार, यहाँ पे बच्चा एक, एक में से जीरो गया तो जीरो, यानी कि चार दशमलव पांच डबल जीरो, चार लीटर और पांच सौ एम एल। तो बच्चों इस तरह हमने कार्यपत्रक आपके 77 और 78 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।